है आप सब ठीक से होंगे, अच्छे से होंगे। तो डियर स्टूडेंट्स, आज का जो टॉपिक है, टॉपिक इज यानी ALGEBRIC EXPRESSION, जो कि चैप्टर नंबर 9 है, उसका हम डियर स्टूडेंट्स आज पढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर 2, यानी नए सिलेबस के मुताबिक डियर स्टूडेंट्स ये है क्वेश्चन नंबर 2, ना कि क्वेश्चन नंबर 4 है डियर स्टूडेंट्स। अच्छा, तो डियर स्टूडेंट्स क्वेश्चन क्या है? क्वेश्चन में है कि हमें सब्ट्रैक्ट करना है। सब्ट्रैक्ट किस किस को करना है dear students? We have to subtract 4a minus seven E seven A B plus three B plus twelve. इसको सब्ट्रैक्ट करना है कहां से? यानी twelve A minus nine A B plus five B minus three C, यानी इस वाले को हमें सब्ट्रैक्ट करना है किससे? इससे। तो डियर स्टूडेंट्स जब आप ऐड करते थे तो उसमें हम क्या करते थे, यानी कामा हटाते थे तो बीच में कामा के बीच में हम कौन सी साइन रखते थे? प्लस की। अब यहां क्या करना है, यहां डियर स्टूडेंट्स करना क्या है, यहां क्या करना है, जब आपको सब्ट्रैक्ट करना है तो डियर स्टूडेंट्स पहले आपको ये वाला लिखना है, यानी ये वाला हिस्सा लिखना है, फ्रॉम का हिस्सा लिखना है। तो डियर स्टूडेंट्स हम क्या लिखेंगे, हम लिखेंगे twelve A minus nine A B plus five B minus three, और बीच में क्या लिखेंगे डियर स्टूडेंट्स, बीच में हम माइनस रखेंगे। बीच में माइनस क्यों रखेंगे? क्योंकि हमें सब्ट्रैक्ट करना है। जब बीच में माइनस रखेंगे तो डियर स्टूडेंट्स यहां क्या करेंगे, यहां तो ब्रैकेट रखेंगे। इसके बाद कौन सा हिस्सा लिखेंगे, ये वाला, यानी four A minus seven A B plus three B plus लिखना है डियर स्टूडेंट्स 12। अब, अब क्या करेंगे डियर स्टूडेंट्स, अब लिखेंगे twelve A minus nine A B plus five B minus three. ये जो माइनस है, ये जो माइनस है डियर स्टूडेंट्स, इस माइनस से हम हर एक टर्म के साथ क्या करेंगे, मल्टीप्लाई करेंगे। सिंपली आपको कुछ नहीं करना है, जो ब्रैकेट में साइन है वो चेंज हो जाएगी, यानी बावन तो यजन साइन प्लस आइस सब माइनस, और जो माइनस की साइन होगी ना बेटा वो प्लस बनेगी। अच्छा, ये जो प्लस ये क्या बन जिगर मेरा, ये बन माइनस फोर ए, ये बन माइनस माइनस प्लस, ये बन जिगर मेरा सेवन ए बी, ये बन माइनस, ये क्या बनेगा डियर स्टूडेंट्स, ये बनेगा माइनस थ्री बी, ये बनेगा माइनस ट्वेल्व। जरा चेक करेंगे, माइनस प्लस माइनस माइनस। इसके बाद क्या करेंगे, इसके बाद डियर स्टूडेंट्स हम लाइक टर्म्स को कंबाइन करेंगे। पहले देखेंगे हम ट्वेल्व ए, क्या ए की कोई और टर्म है डियर स्टूडेंट्स? हाँ है, कौन सी वाली है, ए वाली टर्म, यानी this term and this term. इसके बाद क्या करेंगे, नाइन ए बी, क्या ए बी की कोई और टर्म है dear students? Yes, plus seven A B.
और क्या है फिर? फिर है फाइव बी, फिर है फाइव बी। बोर्ड की तरफ देखो dear students, five B minus क्या है? थ्री बी। अच्छा, लास्ट में क्या करेंगे? कांस्टेंट टर्म्स को कंबाइन करेंगे। कांस्टेंट टर्म कौन कौन सी है? माइनस थ्री है और क्या है? माइनस ट्वेल्व। अच्छा, इन दोनों का सब्ट्रैक्ट करेंगे, twelve minus four that is eight A. अच्छा, इन दोनों का सब्ट्रैक्शन हो जाएगा nine minus seven that is two A B. अच्छा, इन दोनों का भी subtraction five minus three that is two B. इन दोनों का हम डियर स्टूडेंट्स एडिशन करेंगे। तो डियर स्टूडेंट्स ये रहा part number one, question number two का पार्ट नंबर फर्स्ट। इसके बाद, इसके बाद डियर स्टूडेंट्स हम करेंगे क्वेश्चन नंबर, क्वेश्चन नंबर टू का पार्ट नंबर सेकंड। तो सेम प्रोसीजर करेंगे। पहले क्या लिखेंगे? क्वेश्चन नंबर टू का पार्ट नंबर सेकंड। अभी मैंने जो प्रोसीजर मैंने क्वेश्चन नंबर इसी क्वेश्चन में यानी पार्ट नंबर फर्स्ट में जो मैंने प्रोसीजर डियर स्टूडेंट्स किया वही प्रोसीजर मैं इस क्वेश्चन में भी करूंगा। पहले क्या लिखेंगे? फाइव एक्स वाई, फिर क्या आएगा? माइनस टू वाई जेड, उसके बाद माइनस टू जेड एक्स, फिर क्या है dear students? Plus ten x y minus, अच्छा बीच में रखेंगे डियर स्टूडेंट्स क्या रखेंगे? माइनस। ये माइनस कहां से आया डियर स्टूडेंट्स? हमें तो सब्ट्रैक्शन करना है। अच्छा, फिर क्या लिखेंगे? थ्री एक्स वाई, यानी ये वाला थ्री एक्स वाई प्लस क्या करेंगे dear students? Five Y Z, फिर क्या लिखेंगे? Minus seven Z X. Check करेंगे दोबारा से, three x y five y z minus seven z x. अच्छा बेटा यहां क्या है? Five x y minus two y z minus two y z, फिर क्या है? माइनस टू जेड एक्स, और क्या है dear students? Plus ten x y z. जरा ये क्वेश्चन डियर स्टूडेंट्स हम चेक करेंगे। अच्छा, इसके बाद क्या करेंगे डियर स्टूडेंट्स? कुछ नहीं करना है, पहले इस ब्रैकेट को खत्म करेंगे। ये क्या बनेगा? Five x y minus two y z minus है टू जेड एक्स प्लस क्या है? टेन एक्स वाई। इसके बाद क्या करेंगे? <clears throat> Minus three x y minus five y z plus seven z x. Clear है बेटा? अच्छा, इसके बाद क्या करेंगे? लाइक टर्म्स को कंबाइन करेंगे। ये बनेगा फाइव एक्स वाई, क्या एक्स वाई की और कोई टर्म है? ये वाली है ना डियर स्टूडेंट्स, ये बनेगा टेन एक्स वाई। इसके बाद क्या है? वाई जेड, क्या वाई जेड की कोई और टर्म है? हाँ बेटा है, माइनस टू वाई जेड, फिर क्या है? माइनस फाइव वाई जेड। यानी इस टर्म और इस टर्म को कंबाइन करेंगे। क्यों कंबाइन करेंगे? क्योंकि जब हम ALGEBRIC EXPRESSION में ऐड या सब्ट्रैक्शन करते हैं तो ऐड या सब्ट्रैक्शन सिर्फ लाइक टर्म्स का होता है। अच्छा डियर स्टूडेंट्स, इसके बाद क्या करेंगे?
minus two z x और क्या लिखेंगे? Plus seven seven z x. और क्या और कोई टर्म है डियर स्टूडेंट्स? क्या और कोई टर्म है डियर स्टूडेंट्स? फाइव एक्स वाई है बेटा। अच्छा जरा इस पार्ट को बेटा हम चेक करेंगे क्या हमने ठीक लिखा कि गलत लिखा है। टेन एक्स वाई जेड यहां बेटा है टेन एक्स वाई जेड। अच्छा इसके बाद क्या करेंगे, टेन एक्स वाई जेड है यहां, तो लास्ट में हम लिखेंगे बेटा ten x Y Z, ten x Y Z. अच्छा डियर स्टूडेंट्स, इन दोनों का क्या हो जाएगा, एडिशन हो जाएगा। इन दोनों का बेटा क्या हो जाएगा, इन दोनों का डियर स्टूडेंट्स एडिशन हो जाएगा। तो डियर स्टूडेंट्स यहां शायद हमने कहा नहीं, अच्छा इन दोनों का बेटा एडिशन हो जाएगा, ये बनेगा फिफ्टीन एक्स वाई। इन दोनों का सब एडिशन हो जाएगा मगर साइन प्लस की रहेगी, ये बनेगा सेवन वाई जेड। इसके बाद क्या करेंगे डियर स्टूडेंट्स, ये दो टर्म्स, अच्छा इन दोनों का एडिशन ये बनेगा, ये बनेगा डियर स्टूडेंट्स फाइव जेड एक्स और यहां क्या बनेगा टेन एक्स वाई जेड। तो बेटा ये रहा पार्ट नंबर सेकंड। इसके बाद हम इस क्वेश्चन का लास्ट पार्ट डिस्कस करेंगे। ये रहा इस पार्ट का प्रोसीजर, कैसे हमने बेटा ये पार्ट सिंप्लीफाई किया। अब बेटा रहा इसका लास्ट वाला क्वेश्चन, तो लास्ट वाला क्वेश्चन क्या है अब जरा बेटा चेक कीजिए। लास्ट वाला पॉइंट क्या है बेटा, फर्स्ट ऑफ ऑल हम क्या लिखेंगे, हम लिखेंगे 18 जिगर मेरा, फिर लिखेंगे माइनस थ्री पी, फिर लिखेंगे माइनस अलेवन क्यू, फिर लिखेंगे फाइव पी क्यू। जो प्रोसीजर मैंने पार्ट नंबर फर्स्ट और पार्ट नंबर सेकंड में किया, सेम प्रोसीजर हम इस पार्ट में भी करेंगे। Minus two P Q square plus five P square Q, P square Q. अच्छा तो डियर स्टूडेंट्स बीच में क्या आएगा, बीच में तो माइनस की साइन आएगी, यानी यहां क्या आएगा माइनस, यहां क्या आएगा डियर स्टूडेंट्स ब्रैकेट आएगा। अच्छा इसके बाद क्या करेंगे, कौन सा वाला हिस्सा लिखेंगे, ए वाला हिस्सा, ए वाला हिस्सा लिखेंगे डियर स्टूडेंट्स। क्या आएगा, four P square Q minus three P Q, अच्छा plus five P Q square, फिर क्या आएगा dear students minus eight P, eight P plus seven Q minus ten, minus ten. तो डियर स्टूडेंट्स उम्मीद है कि यहां तक आपको समझ में आया होगा। करना क्या है, सब्ट्रैक्शन करना है डियर स्टूडेंट्स। अच्छा दिस सिंबलाइज दैट 18 को ऐसे ही लिखेंगे, minus three P minus eleven Q plus five P Q Minus two P Q square dear students, अच्छा plus five P square Q ये बनेगा। अब क्या करना है, ये जो माइनस है ना, यानी जो भी टर्म ब्रैकेट के अंदर है हम क्या करेंगे, मल्टीप्लिकेशन करेंगे। सिंपली कुछ नहीं बेटा करना है, जो अंदर वाली साइन है वो चेंज हो जाएगी, जो प्लस की होगी बनेगी माइनस और माइनस की होगी क्या प्लस, ये क्या बनेगा minus four P square Q plus three P Q minus five P Q square, अच्छा ये क्या बनेगा प्लस एट पी, ये क्या बनेगा minus seven Q plus ten. इसके बाद क्या करेंगे डियर स्टूडेंट्स, लाइक टर्म्स को कंबाइन करेंगे। तो डियर स्टूडेंट्स पहले हम लिखेंगे पी वाली टर्म, ये कौन सी वाली टर्म है, दिस इज कांस्टेंट टर्म। पहले लिखेंगे कांस्टेंट टर्म जो भी है ना उनको हम कंबाइन करेंगे लास्ट में। तो पहले का क्या आएगा माइनस थ्री पी, ये वाली टर्म। क्या पी की डियर स्टूडेंट्स और कोई टर्म है यहाँ? यस डियर स्टूडेंट्स, प्लस है एट पी, प्लस है एट पी, यानी इन दो टर्म्स को हमने कंबाइन किया। इसके बाद कौन सी वाली टर्म कंबाइन करेंगे, यानी eleven P Q, eleven Q, यानी क्यू की जो भी टर्म है कंबाइन करेंगे। यहां है बेटा क्यू और कहीं पे क्यू है, हाँ बेटा माइनस सेवन क्यू। अच्छा दीज टू टर्म्स। अब क्या है डियर स्टूडेंट्स, पी क्यू वाली टर्म फाइव पी क्यू, क्या और कोई पी क्यू की टर्म है बेटा? पी क्यू की कोई टर्म है? हाँ बेटा प्लस थ्री पी क्यू, यानी these two terms, these two terms. अच्छा इसके बाद क्या करेंगे डियर स्टूडेंट्स, इसके बाद देखेंगे क्यू स्क्वायर की टर्म, यानी उसके साथ पी भी है, टू पी क्यू स्क्वायर, क्या पी, हाँ बेटा minus five P Q square, these two terms, इन दो टर्म्स को डियर स्टूडेंट्स हमने कंबाइन किया। इसके बाद क्या है, यानी प्लस है five P square Q, five P square Q, अच्छा और क्या है डियर स्टूडेंट्स, और है minus four P square Q, P square Q. अच्छा डियर स्टूडेंट ये टर्म भी आई, ये टर्म भी आई, ये भी आई डियर स्टूडेंट्स। अब क्या है, लास्ट में हम कंबाइन करेंगे कांस्टेंट टर्म, वो कौन सी है शाबाश, एक तो है एट, एक तो है जिगर मेरा टेन। <clears throat> लास्ट वाला सेटअप, इन दो टर्म्स का डियर स्टूडेंट्स क्या करेंगे, एट में से तीन घटाएंगे बचेगा पांच, फाइव पी। अच्छा इन दोनों का dear students addition minus eighteen, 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 eighteen Q. अच्छा इन दोनों का डियर स्टूडेंट्स एडिशन क्या बनेगा, five plus three that is eight P Q. अच्छा अच्छा डियर स्टूडेंट्स यहां होना चाहिए फाइव पी क्यू स्क्वायर, यहां होना चाहिए क्यू स्क्वायर। इन दोनों का क्या हो जाएगा डियर स्टूडेंट्स, एडिशन हो जाएगा, ये क्या बनेगा सेवन।
पी क्यू स्क्वायर इन दोनों का डियर स्टूडेंट्स फाइव में से चार घटाएँगे, बचेगा एक, ये क्या बनेगा? वन पी स्क्वायर क्यू अच्छा लास्ट में क्या आएगा डियर स्टूडेंट्स लास्ट में आएगा एटीन तो बेटा ये रहा क्वेश्चन नंबर टू उम्मीद है आपको ये क्वेश्चन समझ में आया होगा। तो बेटा आप इसका स्क्रीनशॉट लीजिए तो हम इंशाल्लाह अगला टॉपिक स्टार्ट करेंगे।